जे बिल्कुल अंजना तस्वीरें आपको राजभवन के अंदर सभागार के दिखा रहे हैं जहां पर आप देख सकते हैं कि अब ये शपत ग्रहन का कारिक्रम जो है कुछी मिंटों में शुरू होने वाला है तमाम जो नव दिर्वाचित विधायक हैं जे डियू, बीजेपी हम ये विएपी के सब यहां पहुंच चुके हैं हाला कि विपक्षी दलों ने इस पूरे कारिक्रम का जो है भाहिशकार किया है, बॉयकॉट कर दिया है और तमाम जो डिग्निटरीज हैं, ब्यूरोक्राट्स हैं सभी यहां पे पहुंच चुके हैं और हमारे साथ इस वक्त जो हिंदुस्तानी अवा मोर्चा के कोटे से संतोश मांजी जो कि जीटना मांजी के बेटे हैं वो मन्त्रीग बन रहे हैं, तो संतोश मांजी की पत्नी और बच्चे इस वक्त हमारे साथ हैं, उनसे जरु बात कर लेते हैं, पत्नी हैं आप क्या नाम हूं? सोपे हैं तो हम चाहेंगे कि यह अपने उस विश्वास पे खरे उत्रें और इमंदारी पुर्वक काम करें और मुझे विश्वास है कि यह सई धंग से काम करेंगे अब पती मंत्री बनेंगे क्या लगता है बहुत चुनोती तो आते रहती है लेकिन मतलुब समय के साथ सब ठीक हो जाता है मेनत करेंगे अच्छा काम करेंगे समाज में तो आएगा ही परिनाम मिलेगा संतोष मांजी के दो बेटे और बेटी भी हमारे साथ इस वक्त मौझूद है क्या ना हूँ आपका अधित्य प्रकास पापा मंत्री बनने जा रहे हैं पहली बार आपके दादा जी तो मंत्री थे और मुखे मंत्री बनने जाने इसके लिए हमां खुस हैं और उन्हें नई पूरा करेंगे जरूर अच्छा काम करेंगे अच्छा काम करेंगे बहुत सारे काम किया है बहुत सारी योजनाई लेके आई है क्या लगता आगे भी बढ़ाएंगे हां आगे बढ़ाएंगे कौन सा विभाग सोचती है कि वहां काम करेंगे पापा तो जादा बहतर होगा कोई भी रहे लेकिन पापा साथ भी सब्सक्राइब अच्छे से काम करेंगे जादा जी जाद संतोष मांजी का परिवार इस वक्त हमारे साथ है देख सकती हैं कि पतनी दोनों बच्चे जो है काफी खुश नजर आ रहे हैं क्योंकि घर में तो एक मुख्य मंत्री रह चुका है जितना माजी लेकिन अब संतोष मांजी को इस बार मंत्री बनाया जा रहा है हिंदुस्ता अगर कुछ और लोगों से वहां पर बात हो पाए तो बताइए सब नव निर्वाचित वहां विधायक पहुंच रहे हैं